हेलो एवरिवन और नमस्कार सभी को क्लास एट जीक बोर्ड का जो आपके एकजाम होने वाले हैं सल्लमार्च तो यह आप सैल्स के पेपर विग्यान का पेपर के वस्तु निश्ट आपके 50 कोर्शन पूछे जाएगे पचास नमबर का पूछा जाएगा ओ आप देख सकते हूँ पचास नमबर को यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं बहुत इज़ी से तो आप बिना चली बिना लेट के हुए जो मोडल पेपर आपका जारी हुआ है उसका सलूसन में करने जा रहा हूँ हम लोग मिल के स्वाल करेंगे तो चली बिना लेट के हुए श्टार्ट करते हैं मेट्स का पेपर का आपका सलूसन अप्रूट कर दिया गया आप जा के देख सकते हैं आपके history history English Hindi का भी कर दिया गया आप जापक की सकते हूं तो पहला question से आप है क्या क्यों पहला question से आपके बोलता है कोशिका का वास क्यारै क्या करते हैं और गय्मों कर दशिजक्रशन कर समान हो, उसे क्या करते हैं next question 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 number question two बोलता है क्या एक कोस्किय जीव कौन सा है एक कोस्किय जीव कौन सा है तो एक कोस्किय जीव आपका जो हो जाएगा अमीवा हो जाएगा एक कोस्किय मतलब कि उनी cellular organism कौन है आपे तो option C हो जाएगे next question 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 number three बोलता है क्या कि सजीव के सरीर की रचनात्म के किरियात्म काई है the fundamental the structure and fundamental unit of living thing क्या है कोशी का है क्या है कोशी का सेल है क्या जगा option A हो जाएंगे next question आपका बोला जाता है question number 4 question number 4 बोलता है नीमन में से आधातू कोन सी है तो नीमन में से आधातू sulfur भी आधातू है carbon भी आधातू oxygen भी आधातू है non-metal कोन है इसमें से non-metal कोन है तो सभी हो जाएंगे क्या जगा option D हो जाएंगे option D हो जाएंगे question number 5 बोलता है नीमन में धातू का उप्योग कहां किया जाता है पटाको में उर्वरक में खाना बनाने के बरतन में इसमें सभी तो 5 का जो option हो जाएगा पटाको में भी बनाए जाता है सर्थ पटाको में भी यूज किया जाता है और आपके उर्वरक भी बनाने में metal को यूज किया जाता है धातू को यूज किया जाता है निकल कर तो यूज होता है उर्वरक बनाने में फिर क्या हो जाता है खाना बनाने के बरतन बनाने में भी क्या जागा option डी हो जागा all of these all of these पटाकी में बनाने में और आपकी खाना बनाने में तीनों में यूज किया जाता है next question question number six क्या हो गया question number six क्या बोलता है कि कौन सी एक मात्र आधातू है जो विधूत की सुचालक है एक आपका non-metals है जो आपकी good conductor है किसका electricity का वो बताना है तो गेरेफैट जर कारबन का एलो टॉपस है कारबन का एलो टॉपस है गेरेफैट वो आपका good conductor है किसका electricity का क्या जगा option C हो जाएंगे डोकने के लिए किसका you उसक्या जाता है तो क्या जगा नमक का भी उपयो कि जाता खादी तेल का भी उपयो कि जाता है और आपके चिमनी सुगर का भी किया जाता क्या जगा इन में से सभी option D हो जाएंगे 7 option D हो जाएगा next question question number eight क्या बताता था कि legume पोदों की जड़ों में कौन सा जीवानों उपस्थित होता है लेग्यूम जो है पोदों की जड़ों में कौन सा जीवानों उपस्थित होता है तो आपके जो होते क्या होते हैं वहाँ पे रैजो रैजो बियम नैट्रोजन प्रोवाइडिंग आपके बेक्टरिय वहाँ पे परजेंट होते हैं क्या अगर option A हो जाएंगे सर, अब आते ही next question, question number 9, कि भिंडी की पीत किस सुस्म जीव से होता है, जो भिंडी का पीत है, वो किस आपके सुस्म जीव, किस माक्रो और्गनिम्स से प्राप्त होता है, तो ये किस से पता होता है, विसानू से परजेंट होता है, किस से आपकी जाएंगे, next question, question number 10, बोलता है, विदूत द्वारा किसी पदात पर किसी वानसित धातु को निच्छेपित करने की परकिरिया क्या कहलाती है, तो अगर किसी विदूत द्वारा जो आपका क्या, एलक्ट्रो लैसी कर रहे हैं, तो वातनी धातु को निच्छेपित करने के लि बोलता है, कौन सा घोल विदूत का कुछ चालक है, कौन सा घोल जो है, विदूत का, जो आपकी बेसित क्या हो जागा, कौन आपकी जो है, 11, क्या हो जाएंगे, आपके option, आसुत जल, डिस्टिल वार्टर, जो है, आसुत जल मतर्द डिस्टिल, यो कि वहाँ पर कोई आयन सिर्का में सर आयन से एस्टिक प्रोपर्टिस हो करता है, नीबू का रस में भी आपके आयन से, नल का पानी में भी क्या आयन से, जिसमें आपके आयन से नहीं है, विदूत का कुछ चालक, मतर्द डिस्टिल वार्टर, जो है, आसुत जल, वह क्या है, आपका कुछ चालक, उसमें आपके क्योंकि उसमें आयंस प्रजेंट ही नहीं है तो electricity कहां से कंड़ेट करेगा नेक्ट कोर्शन कोर्शन नमर्ट ट्वेंटी ट्वेल क्या बोलता है विदूत अब घटन का क्या उपयोग है विदूत जो अब घटन है आपके इलक्टोफाइंग जो आपका डिशोसियेशन है वो इलक्टोलाइसिस जो होता है उसका क्या है तो इसका उपयोग कहां पर क्या जाता है तो उसका उपयोग धातों के निसकर्शन में question number 13, बतार नीमन में कौन जीवों के जनन की आलेंगी की विधी, तो कौन सा जीव है, जिसके जनन की आलेंगी की विधी है, तो उसका कौन जीव है, 13, क्या हो जागा option, option जो निसेशन, निसेशन जो है, जीवों के जनन की आलेंगी की विधी है, मतलब निसेशन मतलब फटीला तो को जिवान में जन्र क्या लेंगी की भी धिया बादकी पेरेंस को यूज हो करते हैं तो क्या दगा है फटिलाजेशन ओप्सन यह हो जाएगा नेश्ट कोशन कोशन नमर 14 बाइनीचे सन किसमे होता है जो बाहरी मतल़ कि एक्ष्टाडियल आपके फटिलाजेशन होते हैं किसमे होता है मचली में भी होता है अस्टार फिस्ट में होता है मेटक में होता है क्या आपके जितने भी आपके पानी वाले जानमर मतलब मचली हो गया अस्टार फिस्ट हो गया मेटक यह तीनों में जो आपके हैं बाहरी आपकी फटिलाजेशन होता है वह बाहर होता है हम दो मतशली इंधर में अन्दर में फटिलाज करते हैं अब आता नमर 15 निचेशन के परिणाम सरूप क्या बनता है तो आपकी निचेशन के परिणाम सरूप जो आपकी बनते हैं यूगम नज बनता है जाएगोट बनता है क्या जगा option B हो जाएगे यूगम नज बनते हैं आप आते question number 16 question number 16 बोलता है दो सत्तों पर संपर्क के कारण कौन सा बल लगता है दो सत्तों कि अगर सर्फेस पर contact हो गया है संपर्क हो गया है तो वहाँ पर कौन बल लगेगा कौन बल लगेगा घर्सन फ्रिक्षन फोर्स लगते घर्सन ठीक है Option क्या हो जाएंगे C हो जाएंगे अब अब लोता है Next question Question number 17 एककांध छेतर का काjust बल को क्या कह थे एककांध छेतर का अगर काchi-ralat-बल है तो उसको क्या कहते हैं क्या कहते हैं DAB कहते हैं क्या कहते है DAB Pressure Force per unit area deeper Force acting per unit area each called pressure सुइरे नावकिये अभी किर्याहों द्वारा क्या उत्पन करता है प्रकास दोनों करता है क्या जगा option C हो जाएंगे 19 का option C उस्मा भी आपका हीट भी गर्मी भी पड़ता है और लैट भी देता रोस्नी भी देता क्या जगा दोनों आपकी देते हैं क्या जगा option C हो जाएंगे फोजिल फ्यूल नहीं है तो कोईला प्रकेर्टिक व्येश्ज सब करेंड़ है पके फोजिल फ्यूल है प्याल क्या नहीं है लगडी पाई फोजिल फ्यूल नहीं है ठीक है लकड़ी option 20 का क्या जगा option B हो जाएंगे option B जिवास जो फोजिल स्कोल नहीं है आपके लकड़ी नहीं क्या जगा option B हो जाएंगे नेक्ront नेक्ट कोशनस अब बोलता है 21 21 क्या बोलता है किसी पदार्थ के दहन के लिए क्या आवसे के किसी पधार्थ का अगर इसी मैटर को हम कमबसं करना चाहते हैं तो क्या आपका जोरुत पढ़ता है, तो आप वहाँ पे दहनसिल पदार्थ, जौलन ताप और ऑक्सिजन, तीनो जोरुत पढ़ता है, 21 का क्या हो जाएगे, 21 का option D हो जाएगे, तो जलाने के लिए क्या दहनसिल पदार्थ, combustion material चाहिए, और आपके क्या जौलन ताप चाहिए temperature चाहिए उतना उसको लिए और oxygen चाहिए, क्या जाएगा, option D हो जाएगे, 21 का option D हो जाएगा, next question, question number 22, जीवन काल की वाव आवधी, जब सरीन में AC परिवर्तन होती है, जिनके परिनाम सरूप जनन परिवर्तन आती है, तो अगर जीवन का काल का वाव आवधी, जो सरीन में कुछ परिवर्तन होती है, जिसे वाव हो या गल्स हो, उसका परिनाम सरूप जो जनन परिवर्तन आती है, उसे क्या काते है, 22 क्या काते है, किसोरा आवस्था काते है, क्या काते है, किसोरा आवस्था काते है, टीन एजर काते है, क्या काते है, इंगलिस में टीनेजर काते है कुछ आपके जब teenager में चाओगे 14 12 to 14 years के आसपास ठीक है और गल्स और आपकी 14 ठीक है 14 वही आसपास यह में वहाईज का जो आपके होते हैं उसके कुछ आपकी चेंजमेंट आते हैं वहाईज का चेंजमेंट आर्पिंट में आपकी हेयर निकलना थिक आपके आवाज चेंज होजाना तो यह सब किसके कारण होता है तीनेज के कारण क्या जगों ऑपशन सी हो जाएंगे नेस्ट कोर्षन नमर ट्व्ट इस चुरिधरीende को जोद आपकी युशित नहींड इंटेजन हुझे यह सब जाएंगे कौ चय ब्सक्रीकार जाये नेस्ट कोर्षन हो जाएंगे बच्चे के लिंग निर्धारन के लिए कौन उतरदाई है तो बच्चे के लिंग आपके उतरदाई के लिए कौन आपके उतरदाई है कौन उतरदाई है पिता क्योंकि पिता के पास दो क्रोमो जम है X और Y और सिर्फ जो माता के पास है यह एक ही क्रोमो जम है एक्स एक्स तो एक्स एक्स मिला तो क्या बनते हैं गरल बनते हैं लड़की बनती है और एक्स और वाई मिला एक्स और वाई बना मिला तो क्या बनते हैं वाई बनता है यह लड़का बनता है तो कौन जिमेवार है पापा जिमेवार है ममी जिमेवार नहीं होते हैं आप आते ह यह प्रावरतन को फुन का मान कितना फोगा तो मानों की एंगल ऑफ क्या होता है एंगल ऑफ scrambled सी हो जाएगा क्या सम्तल दर्थन से बना परतिविम होता है संटल दर्थन से एकर कोई परतिविम इमेज बना है image formed by plane mirror is कैसा होता है आपका अभ्हासी होता है क्या होता है अभ्हासी होता है काल्पनिक होता है और 26 का इह हो जाएंगे next question question पिरच्टि यहां से विजो या दानो को अलग करना क्या कहला था तो काटी गई ली ठीं अब थसल कू काट ले गेए गरें को काट लिया गया है और बी जो दानों को क्या कर रहे हैं अलग करने का कला यह क्या कहते हैं उस किस जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है तो किस को क्या करता है वो कहा जाता है क्या जाएगा आपके 30 का ओप्षन 30 का ओप्षन क्या हो जाएगा सोरी 30 का ओप्षन क्या केंचुवा क्योंकि केंचुवा जो होता है केंचुवा अर्थवार वह क्या करनाता है वह अर्थ को फटिलाज बनाता है क्या करता है अर्थ को फटिलाज बनाता है तो किस जीव को किस वित्र कहा जाता है केचुँआ होजागा अर्थवार क्या बनाता है पुर्वरा बनाता किसको आपकंड घ्रकु सांप भी सकता लेकिन यां पे जाद सविच के चुआ लेकि आपके जाता है urbide surfaceए उसका temperature क्या होता है तो इसका temperature आप का जो हुता है 6000다가 ऑपसन भी हो जाएगा सभन की जो उपनी tuba कर इसा और exoco जो है वो प्राकिर्तिक नेच्रल आपकी सटेलेट है क्यों है नेच्रल सटेलेट क्या हो जाएगा option B हो जाएगे आपके चंदर्मा सबसे आपका सबसे अधिक मास है तो किसका हो जाएगा 33 काहसर विरसपती का जूप वल का विरोध करती जो वल उसमें लगता है उस वल को क्या करती अपोज करती है फ्रिक्शन फोर्स हमेशा लगने वाले फोर्स को क्या करती अपोज करती क्या जाएगा ऑप्शन भी हो जाएगा घर्षन निर्भर करता है घर्षन किस पर निर्भर करता है तो घर्षन आपके प्रि्ष्ट की परकिर्टी मतलब क्या सफ़े से उस पे भी है और वस्तु के भार ते एक आपका डिपेंड करता है एक हुर्ट तोड़ा कर दे अगर सत्ता को रब कर देंगे सत्ता को रव तो वहां पर फिक्षन बढ़ जाएगा क्या जगा ऑप्सन सी हो जाएंगे नेस्ट कोशन क्या है नेमन में कोन फोर आर में नहीं है तो रिमूब जलती नहीं इसके आपका नाइल इन को जलाओ गो तो पिगलेगा जलेगा नहीं क्या जगाएंगा ओप्सन सक्वाइब 40 का मात्रक्आ किया है आवरती मतला ही जो होता है यह जो घरता है हट्ज्यू कि ओप्शन Q सन्य हो जाएंगे में समय को क्या कहते है चरद करने में क्या करने में प्र second Co , एक प्रマिक टम परम लगे समी को क्या Statearbeit कहते हैं चरह Ox का ओप्शन भी हो जाएंगे क्या कहते हैं आवर्द काल के टाइम पीरियट कहते हैं इंगलिस में क्या कहते हैं क्या जगा ऑप्शन भी हो जाएंगे उन्जारां पिर्थवी में अस्थांत्रीत करने की परकिरिया को किया कहता है QOE ने कुईन समपर उसको संपर करते हैं व으면 का q 43 43 का क्या कि किसी आवेशीद जो आपके किसी आवेश्पीत वश्तु से आ और नहीं, तो कुंसर भूता है तो किसी दौर्स के दौर्ज आपको एक से सिस्मो जाएंगे, next question question number 45 आप इस कितने परकार के होते है जो चार्ज होता है type of charge दो परकार के होते है positive और एक नगेटी का जागा 46 को क्या जगा option B हो जाएगा 46 का option B हो जाएगा एरोसोल कहते हैं जो आपके सुस मठोस तरल करने में अगर सुस मठोस वहाँ पे आपके क्या solid वहाँ पे एर में present है तो उसे हम बोलते हैं एरोसोल कोशन नबर 47 वायो मंडल में oxygen gas कितना पर्तिसत है कितना है 21% nitrogen आपका 78% है carbon dioxide 0.3% है क्या जगा 21% क्या जगा 47 का B हो जाएगे नेक्ट कोशन 48 वनन का अस्थाई हल क्या है वनन मूलन का अस्थाई हल क्या है तो यह क्या है पुनर वन रोपन क्या जगा option कि वनन मूलन को फिर से लगाना क्या करना है प्रहस्टेशन करना है क्या जगा option option आपके क्या जगे है आपके प्रकर्तिक संसादन है तो वाटर हो गये एर हो गया और आपके संड़ेट हो गए तो कपड़ा जो है वह आपका प्रकर्तिक संसादन नहीं क्या जाएक अप्सन डी हो जाएंगे तो इस तरह से हम देखे आप कि जो सारी इंपोरेंट कोर्शन संस के क्लास एट जेक बोर्ट का हो सकता है वह अहां पर हम दिस्क्रस किये आपके मैट्स और असेस्टी और इंग्लिस और हिंदी का आपको मिल जाएगा यही लिंक पर वही वेडियो पर एथे के इस चैनल पर आप जाके देख सकती हो धन्यवाद